हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? स्वागत है आप सभी का कौशिक टेक्निकल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके जो है Theory_Of_Machine टॉम के Important Question Answer के बारे में, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो भी कराऊंगा मैं इंपॉर्टेंट कराऊंगा, तो आप प्लीज़ नोट्स बना के अभी से जो है आप नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि पेपर टाइम में आप एक से दो बार पढ़ेंगे। अभी से तो आप पढ़ेंगे लेकिन पेपर टाइम में आपसे एक से दो बार पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा, बहुत ही अच्छे आपके नंबर आएंगे। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि Important Question Answer आज के। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखी है, ठीक है ना। ये दोस्तों आपका पाँच नंबर में आएगा डायरेक्ट। टिप्पणी लिखिए या संक्षिप्त में समझाइए या इस पर जो है आप इसके बारे में क्या जान सकते हैं, जानते हैं। चार या पाँच नंबर में आपका आएगा, आप जो है ज़रूर पढ़िएगा। और मैंने आपसे पहले ही बोला जो भी पढ़ाऊँगा इंपॉर्टेंट पढ़ाऊँगा, नहीं तो नहीं पढ़ाऊँगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये दो हज़ार सत्रह में आया है, ठीक है ना। और आपका जो है लास्ट ईयर मीन्स दो हज़ार अठारह में भी आया था ये, ठीक है ना। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि मशीनों की गतिकी या स्थान यंत्र विन्यास को कैसे परिभाषित कर सकते हैं या टिप्पणी कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों आप हेडिंग डालेंगे मशीनों की गतिकी, अंडरलाइन कर देंगे ब्लैक पेन से, ठीक है। तो ब्लू पेन से आप जो है कुछ आंसर लिखेंगे और ब्लैक पेन से आप जो है क्वेश्चन लिखेंगे, ठीक है ना। तो उसमें हेडिंग डालेंगे मशीनों की गतिकी और अंडरलाइन कर देंगे क्योंकि देखने में अच्छा लगे और अट्रैक्टिव लगे, ठीक है ना। तो कैसे लिखेंगे मशीनों की गतिकी, इसके अंतर्गत मशीनों के विभिन्न अंगों में लगने वाले बलों के विषय एवं अध्ययन किया जाता है। इसकी जो है दो शाखाएं होती हैं, ठीक है ना। दो शाखाएं आप जो है इस तरीके से बनाया जा रहा है या फिर इस तरीके से बनाना आज पेपर में कि इसकी जो है दो शाखाएं होती हैं, पहला नंबर ये और दूसरा नंबर ये, ठीक है ना। पहला लिख के स्थितिक और बल स्थितिक, इस तरीके से लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और सबसे बड़ी बात है कि कॉपी भी आपकी भर जाएगी जल्दी, ठीक है ना। और कॉपी भरना मेन होता है, सीधी बात। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या क्या होता है। पहला है स्थितिक। स्थितिक क्या होते हैं, इसके अंतर्गत स्थिर अवस्था में मशीनों के अंग पर लगने वाले बलों और उसके संतुलन का अध्ययन किया जाता है, ठीक है ना। बलों एवं उसके संतुलन का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है बलगतिकी। बलगति क्या होता है, इसके अंतर्गत मशीनों के अंगों में लगने वाले उन बलों का अध्ययन किया जाता है जो बल अंगों के जड़त्व के कारण उपजे। इस प्रकार अंगों की सहमति का मांस गति या फिर गति मोशन प्रेरित होते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है स्थान यंत्र विन्यास। स्थान यंत्र विन्यास मीन्स इसका जो है अलग है, ये जो है मशीनों की गतिकी के दो जो है शाखाएं थी, ठीक है ना। अच्छा, स्थान व यंत्र विन्यास क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, आप जरूर ये पाँच नंबर में पूछा जा सकता है या फिर टिप्पणी लिखने को आएगी तो आपके तीन नंबर में आएगी, ठीक है ना। तो स्थान यंत्र विन्यास क्या होता है, किसी यंत्र विन्यास की कड़ियों और उसके अवयव में जिस सभी कण परस्पर समांतर समतलों की गत-, गतिशील ना होने पर उन्हें यंत्र विन्यास कहते हैं। इस, उसे यंत्र स्थान यंत्र विन्यास कहते हैं। ये समतलीय यंत्र विन्यास का एक भी कड़ी अथवा कोई भी कण अन्य कड़ियों के भांति समांतर समतल में होने वाले करता है और इसके स्पेन यंत्र विन्यास हो जाता है, ठीक है। उदाहरणतः स्क्रू जोड़, स्क्रू जोड़ जो होते हैं और हुक जोड़, ठीक है ना, ये जो है इसके मुख्य उदाहरण हैं, यही जो है इसके मुख्य उदाहरण है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट डाल लेना। नेक्स्ट मैंने आपको बोला जो भी कराऊंगा इंपॉर्टेंट कराऊंगा, ठीक है ना। तो मशीनों से क्या तात्पर्य है, उदाहरण देके यंत्र विन्यास और मशीन में अंतर बताइए, या मशीन और मैकेनिक्स के क्या बताइए, अंतर बताइए, क्या अंतर है और उदाहरण भी दीजिए, ठीक है ना। ये आप देख पा रहे हो 2014 में आया, 2015 में आया है, ठीक है ना, क्योंकि बहुत से यहाँ पर शो नहीं करती हैं और बहुत से जो है शो कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो आप देख पा रहे हो इंपॉर्टेंट है इसका प्रश्न, ठीक है ना। हो सकता है कि अब की बार जो है आ जाए। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यंत्र विन्यास जो है क्या होते हैं। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख पा रहे होंगे कि यांत्रिक कारणों के परिवर्तन करने मशीन एक ऐसा स्रोत है जो कि लिए जाने लिए जाने वाले कार्य के बीच कोई अंग पार्ट होते हैं जो कार्य के बदलने के उदाहरण कोई पेट्रोल इंजन या मशीन इंजन जो पेट्रोल के दहन प्राप्त ऊर्जा का प्रयोग होती है, गाड़ी सड़क पर चलाने की क्षमता रखता है। भाप इंजन, दाब इंजन, ऊष्मा इंजन यांत्रिक कार्यों में बदलता है। खराद मशीन पुली प्राप्त हो यांत्रिक ऊर्जा प्रयोग करके धातु अन्य वस्तु को खरादने के काम आ करता है, ठीक है ना। तो ये तो दोस्तों आपको मशीन की परिभाषा हो गई, मीन्स किसी ऊर्जा स्रोत को पूर्ण लेना, उस किसी कार्य को उसको करने के लिए आपको जो है पूर्ण तरीके से ऊर्जा अपनी व्यय कर देना, वही मशीन कहलाती है, ठीक है ना। चलिए अब दिखा देता हूँ यंत्र विन्यास और मशीन में अंतर। ये आपका डायरेक्ट पाँच नंबर में आएगा, ठीक है, पाँच नंबर में आएगा तो आपको कुछ नहीं करना, आपको पाँच पॉइंट लिख देने हैं और बस आंसर करके छुट्टी, आपका जो है पाँच नंबर पक्का, ठीक है ना। पाँच नंबर में आएगा तो आपको पाँच टॉपिक लिखने हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या अंतर होता है। ये होता है, यह एक कड़ियों के संयोजन से बनता है जिसमें किसी एक कड़ी या गति की कड़ियों के चलाती है, जिसमें एक बल का पारेषण नहीं होता है, ठीक है ना, पारेषण नहीं होता है। ये अच्छा, कोई मशीन कई कड़ियों से संयोजन से बनती है जिसके परस्पर सापेक्ष गति होती है, मशीन का उपलब्ध ऊर्जा को बदलने में कार्य की क्षमता होती है, ठीक है ना। नेक्स्ट है, कोई यंत्र विन्यास किसी मशीन का कार्यशील नमूना होता है कि, और यहाँ पर जो है मशीन क्या होती है, किसी यंत्र विन्यास के प्रायोगिक दृष्टि से सुधारने में मशीन करती है, ठीक है ना। नेक्स्ट है यंत्र विन्यास, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यंत्र विन्यास का मशीन होना आवश्यक नहीं है, इसका कार्य केवल अपनी कड़ियों को गति पारेषित करना होता है। मीन्स इसका देख पा रहे होंगे घड़ी इंजन, पीवीआरए खींचने पर सूचक अथवा बॉर्डर दाब गेज आदि, ठीक है ना। अच्छा, मशीन क्या होता है, मशीन एक ऐसी अधिक यंत्र विन्यासों से बनती है जिसका उपयोग लाभदायक कार्यों के लिए ऊर्जा पारेषण करना है। उदाहरण के लिए भाप अंतर्दहन इंजन, खराद मशीन अथवा क्रेन अथवा लिफ्ट आदि, ठीक है ना। तो दोस्तों ये कुछ Important Question आंसर थे, मैंने आपको करा दिए। आप जो है नोट्स बनाना शुरू कर दें और नोट्स में लिखना शुरू कर दें। मैं आपको बस एक से दो बार आप लिखोगे आपको जो है पक्का पूरे नंबर मिलेंगे और आपको याद भी जल्दी हो जाएगा, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में आपको। तो वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों में share करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद, बाय बाय।